दिखाओ जी। ये कार्टून खाना खा रहे हैं और जैन साहब भी सुबह नाश्ता कर रहे हैं पराठे का। हैं जैन साहब? चलो जी, जल्दी से फिनिश करो। वेरी गुड, बिस्मिल्लाह, वेरी गुड।
As-Salaam-Alaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब बहन भाई? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको डेली रूटीन के साथ साथ butternutsquash का Soup बना के दिखाऊंगी। Butternutsquash pumpkin की तरह होता है, लेकिन ये थोड़ा लंबे साइज़ का होता है और pumpkin गोल साइज़ का होता है। और pumpkin थोड़ा सा मीठा होता है और ये कम मीठा होता है। इस तरह के Soup यहाँ पे cafeteria में मिलते हैं, मेरे बच्चों को ना बहुत पसंद है और ये खाने से पहले पिया जाता है और उसके बाद खाना खाते हैं। और ये अंग्रेज़ लोग ज़्यादा पीते हैं इनको। तो मेरे बच्चे कहते हैं मामा मामा मैं भी बनाऊं, तो मैंने भी फिर आपको यानी बच्चों के लिए बनाया है। और इसमें इसके फ़ायदे मैं बता दूं, इसमें कैलोरीज कम होती हैं, कार्बोहाइड्रेट्स कम होता है, मॉइस्चर ज़्यादा होती है। कार्बोहाइड्रेट्स कम होने से और मॉइस्चर ज़्यादा होने की वजह से ये वेट लूज़ करने के लिए बड़ा अच्छा है, ये आँखों के लिए बड़ा अच्छा है। और इसमें बीटा कैरोटीन होती है जिससे विटामिन ए बनता है और विटामिन ए आँखों के लिए बड़ा अच्छा होता है और स्किन के लिए ये बड़ा अच्छा है। और इसमें फाइबर होता है और ये एजिंग को भी कम करता है, यानी एज को कंट्रोल करके रखता है। ये डिप्रेशन को दूर करता है, दिल में जो वाल्व्स बंद हो जाते हैं उनको खोलता है, यानी दिल की बीमारियों को दूर करता है। और इसमें विटामिन सी और ई होता है जो कि हड्डियों को मजबूत करता है और इसमें कैल्शियम भी बहुत होता है। यानी मैंने इतने ज़्यादा इसके फ़ायदे बता दिए हैं आपको। Pakistan में हमारे घरों में ना ये कभी-कभी बनता था और मेरी फूफो इसको बनाती थी। तो मेरी फूफो बोलती थी कि इसको सिर्फ छीलना ही बहुत मुश्किल है और उसके बाद इसको पकाना बहुत आसान है। तो हम छोटे वेट करते थे, हमें इतना पसंद नहीं आता था ये pumpkin. तो वो मेरी फूफो को बहुत पसंद था, जब वो सालन बनाती थी ना इसका तो कहती थी बहुत अच्छा बना है। तो जिस वजह से मुझे ये अच्छा लगता है। यानी हम बचपन में जो कुछ भी देखते हैं या सीखते हैं, बड़े होके वो हमारी आदत का हिस्सा बन जाते हैं। और अभी मैं यहाँ पे PumpkinSoup तैयार कर रही हूँ और ये ज़ैन साहब को मैंने अभी नाश्ता करवाया है और नाश्ता कराना बहुत ही मुश्किल है इनको। और ये ना ट्वेंटी फोर आवर में एक दफ़ा खाना खाते हैं सही तरह से। तो और ना मैं ना इनको ना कार्टून लगा देती हूँ खाना खाने वाले, तो ये कार्टून देख के खाना खाने वाले फिर ये खाना खाते हैं। और अब तो इन्होंने वो भी छोड़ दिया है। मैं यानी मैं इनके हाथों ना बहुत ही तंग हूँ। सुबह नाश्ते में मैं ज़ैन को पराठा बना के देती हूँ और साथ में कोई भी सालन होता है वो देती हूँ खाने के लिए, क्योंकि ये ट्वेंटी फोर आवर इतना नहीं खाते, यानी बहुत थोड़ा खाना खाते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि सुबह इनको नाश्ता मैं सही दूँ, तो वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी कि ये किस तरह से खाना खाते हैं। यानी मैंने नाश्ते को थोड़ा सा इस वीडियो के मिडल में डाला है। और अभी मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं pumpkin को butternutsquash को मैंने छील लिया बहुत ही आसानी के साथ। इसको छुरी के साथ छीलना ना बहुत मुश्किल है, तो मैंने इसको पीलर के साथ छील लिया है और ये बहुत ही इजीली छिल गया। और उसके बाद इसको छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। यानी बचपन में मैं देखती थी ना इसको छीलना बहुत ही मुश्किल है, तो अब इसको छीलना आसान है क्योंकि ये पीलर इस तरह की चीज़ें ईजाद हो गई हैं। तो पीलर से मैंने इसको छील लिया और इसके छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। और उसके बाद मैंने वन एंड हाफ मीडियम ऑनियन ली है, प्याज। इसको मैं टू थ्री टेबल स्पून में तेल में टू थ्री टेबल स्पून ऑयल में ऑनियन को छोटा छोटा चॉप करके सोते कर लूँगी। उसके बाद butternutsquash के जो छोटे छोटे पीस हैं इनको भी शामिल कर दूँगी और फिर इनको भी सोते कर लूँगी तीन चार मिनट के लिए। और उसके बाद तीन चार गिलास पानी डाल के और थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च हस्बे जायका डाल के पंद्रह मिनट के लिए प्रेशर कुकर में गला लूँगी। और उसके बाद मैंने बीटर से इसको सारी जो था ब्लेंड कर लिया था।
ये भी खाना खा रहे हैं और ज़ैन साहब भी खाना खा रहे हैं। चलो जी बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खा रहे हैं। दिखाओ जी, ये कार्टून खाना खा रहे हैं और ज़ैन साहब भी सुबह नाश्ता कर रहे हैं पराठे का। हैं ज़ैन साहब? चलो जी जल्दी से फिनिश करो। वेरी गुड, बिस्मिल्लाह, वेरी गुड। ये देखें जी इनका नाश्ता, माशाअल्लाह। कार्टून देख रहे हैं, देखें यहाँ पे खाने वाले कार्टून देख रहे हैं ताकि ये भी खाना खाएं। तो इनको कार्टून दिखाते हैं फिर ये खाना खाते हैं। ये वीडियो भी बना रहे हैं अपने आप ही। ज़ैन साहब, ज़ैन साहब वीडियो बना रहे हैं।
जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि ज़ैन साहब नाश्ता कर रहे थे, तो देखें कितना मुश्किल है। मैं इनको खिला रही थी और ये नहीं नहीं बोल रहे थे कि नहीं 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 खाना, तो इनको बहुत मुश्किल खिलाना पड़ता है। तो अब यहाँ पे मैंने क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं ओनियन को मैंने सोते कर लिया है। उसके बाद butternutsquash को मैंने थोड़ा सा सोते कर लिया और नमक और काली मिर्च मिला दिया जो मैंने पहले आपको बता दिया था। उसके बाद पानी डाल के इसको इनको गला लिया था और फिर ब्लेंड कर लिया था।
जिस दिन मैंने मछली के पकोड़े बनाए थे ना, ये उसके एक दिन बाद की वीडियो है। तो बच्चों को इतने ज़्यादा पकोड़े पसंद आए थे तो उन्होंने बोला था कि बटर नट नट स्क्वाश के Soup के साथ सेम मछली के पकोड़े बनाना जो आपने कल बनाए थे। तो मैंने इसके साथ मछली के पकोड़े बनाए थे साथ में खाने के लिए और बड़े अच्छे बने थे। और साथ ही मैं जब खाना बनाती हूँ ना तो मैं साथ ही बर्तन धो लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बुरश की मदद से, मैं बुरश से बर्तन धोती हूँ तो बुरश की मदद से मैंने देगची को अच्छी तरह से धो लिया है। ये मेरे पास ना दो टमाटर के Soup पड़े हुए थे तो ये भी मैं बटर नट नट स्क्वाश के Soup में शामिल करूँगी। अगर ये ना हो तो इसकी जगह टमाटर डाल सकते हैं, तीन चार मीडियम टमाटर शामिल कर सकते हैं चॉप करके और साथ ही डाल सकते हैं। जब हम pumpkin को सोते करेंगे ना उसके साथ ही टमाटर डाल के सोते करके पका सकते हैं। मैं इन जो मेरे पास टमाटर Soup वाले कैन पड़े हुए हैं, इनको जब मैं butternutsquash के Soup जो Soup बना रही हूँ उसमें शामिल करूँगी ना तो इनका Soup का टेस्ट बड़ा अच्छा बन के आएगा, क्योंकि इसमें जो ये Soup है ना टमाटर वाला, इसमें और भी चीज़ें शामिल हुई हुई हैं। और अब यहाँ पे मैंने जितनी भी चीज़ें डाली थी ना तमाम अज्जा, उसके बाद उनको पकाने के बाद अब मैं सबको ब्लेंड कर लूँगी ब्लेंडर से। और उसके बाद तीन चार टेबल स्पून के बराबर पानी में घोल के जो कॉर्न फ्लोर होता है ये शामिल कर दूँगी। और उसके बाद मैं चार पाँच मिनट तक पकाऊँगी और ये तैयार हो जाएगा और ये बहुत अच्छा बनता है, आप ज़रूर बनाना। पकाने के बाद ना मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च और शामिल की थी, क्योंकि मैंने पहले कम शामिल की थी। काली मिर्च को जब हम Soup बनाएंगे तो कम शामिल करना है, क्योंकि काली मिर्च का जो टेस्ट होता है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, जिस वजह से वो फिर अच्छा नहीं लगता पीने में अगर हम पहले शामिल कर देंगे। तो थोड़ी काली मिर्च पहले शामिल करनी है और थोड़ी सी बाद में शामिल करनी है। और एक और बात, जब मैं वॉइस ओवर करती हूँ ना तो मैं वीडियो नहीं देखती, मैं एक दफ़ा देख लेती हूँ, उसके बाद मैं वॉइस ओवर करती हूँ। तो अभी मैंने देखा है कि मैंने पहले कॉर्न फ्लोर शामिल किया था, उसके बाद टमाटर के Soup शामिल किए हैं इसमें। तो टमाटर के Soup डाल सकते हैं, पहले भी डाल सकते हैं, बाद में भी डाल सकते हैं। और ये देखें कितना अच्छा Soup तैयार हो गया। और यही जो cafeteria होता है, कैंटीन होती है, यहाँ पे मिलता है। और ये क्या होता है, थोड़ा सा Soup होता है cafeteria में और एक सैंडविच हो जा दे देते हैं और साथ में जूस होता है और एक छोटी सी पेस्ट्री या केक होता है। तो इस तरह का ये मील मिलता है बस यहाँ पे cafeteria में। तो ये मेरी छोटी सी वीडियो थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। तो मैं घर के काम भी माशाअल्लाह मैं खुद ही कर लेती हूँ और वीडियो को बनाती भी हूँ, एडिट भी करती हूँ, वॉइस ओवर भी करती हूँ। बहुत ज़्यादा इसका काम होता है वीडियो को बनाने का, थंबनेल बनाना, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन सब कुछ बनाना ना काफ़ी ज़्यादा लंबा यानी बड़ा काम हो जाता है। तो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो like ज़रूर कर दिया कीजिए। तो चलो नेक्स्ट में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, सलाम सबको।